नमस्कार दोस्तों, ayurved bhaskar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको एक अद्भुत और चमत्कारी पौधे के औषधीय गुणों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, ये एक ऐसी जड़ी बूटी है, एक ऐसा पौधा है जो एक नहीं बल्कि कई स्वास्थ्य समस्याओं में आपको लाभ पहुंचाती है। कई सारी स्वास्थ्य समस्याओं में आप इसका प्रयोग करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यह पौधा बरसात के मौसम में अपने आप ही उगाता है, जो खाली पड़ी जगहों पर या फिर सड़क के किनारों पर आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। दोस्तों, यह पौधा भारत में लगभग सभी जगहों पर, सभी क्षेत्रों में पाया जाता है और हर क्षेत्र में इस पौधे को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, परंतु ज़्यादातर लोग इसको छोटे धतूरे के नाम से जानते हैं, क्योंकि जिस पर धतूरे के समान ही गोल कांटेदार छोटे-छोटे फल लगते हैं, जो आकार में धतूरे से काफ़ी छोटे होते हैं। इसके अलावा इसको shankhahuli, नील पुष्पा, छोटा गोखरू आदि नामों से भी अलग-अलग क्षेत्रों में जाना जाता है। दोस्तों, इस पौधे के जड़, तना, पत्ते और फल सभी को विभिन्न रोगों में औषधि के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। बुखार होने पर पथरी, पेट के कीड़े, मूत्र रोग, चर्म रोगों के अलावा छोटे धतूरे को बाल झड़ने और चेहरे की सुंदरता के लिए भी इसका प्रयोग हम औषधि के रूप में कर सकते हैं। दोस्तों, बुखार होने पर shankhahuli यानी कि छोटे धतूरे का एक पत्ता और नीम और पपीते के दो-दो पत्तों को उबालकर इसका पानी पीने से बुखार कुछ ही दिनों में ठीक हो जाता है। इसके अलावा shankhahuli की जड़ को हाथ में बांधने से भी मलेरिया के बुखार में आराम हो जाता है। दोस्तों, आजकल पथरी की समस्या बहुत लोगों को हो जाती है। बहुत से लोग पथरी की पीड़ा से परेशान होते हैं। पथरी के लिए shankhahuli की जड़ को पानी में उबालकर वह पानी पीने से पथरी की समस्या कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। इसके लगातार प्रयोग से पथरी टूटकर पेशाब के रास्ते से बाहर आ जाती है और आपको आराम मिलता है। दोस्तों, जोड़ों और घुटनों के दर्द के लिए इस औषधि के साफ पत्तों को तिल के तेल में चुपड़कर हल्का गर्म करके बांधने से घुटनों के दर्द में और सूजन में तुरंत ही आपको आराम मिलता है। दोस्तों, कील मुहासे होने पर इसके पत्तों को नीम के पत्तों के साथ कूटकर उनका रस मुहासों पर लगाने से मुहासे धीरे-धीरे ठीक होने लगते हैं। लेकिन इस नुस्खे का फ़ायदा उठाने के लिए आपको अपने खान-पान में थोड़ा सा बदलाव करना पड़ेगा, तभी यह नुस्खा कामयाब होगा। दोस्तों, फोड़े फुंसी होने पर भी आप इस पौधे से लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए shankhahuli के पत्तों को हाथ के साथ मसलकर उनका रस फोड़े फुंसी पर लगाएं और फिर उन पत्तों का पेस्ट बनाकर फुंसी पर बांधने से आपको कुछ ही दिनों में फुंसी की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, बिच्छू या ततैया काटने पर भी इस पौधे से तुरंत आपको फ़ायदा मिल सकता है। इसके लिए शंखाहुली के तने को काटकर बिच्छू के काटे हुए स्थान पर कुछ देर तक रगड़ने से सूजन नहीं आती और दर्द भी आपका ठीक हो जाता है। दोस्तों, मस्तिष्क रोग और दिमागी कमजोरी के लिए भी इस औषधि का प्रयोग किया जा सकता है। इसके लिए सात ग्राम शंखाहुली का चूर्ण और सात दाने काली मिर्च को दूध में घोंटकर और थोड़ी सी मिश्री मिलाकर पीने से मस्तिष्क की दुर्बलता दूर हो जाती है और दिमाग भी आपका तेज होने लगता है। तो दोस्तों, ये थे शंखाहुली यानी कि छोटे धतूरे के कुछ घरेलू प्रयोग। आप इनमें से अपनी आवश्यकता के अनुसार कोई भी नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आप सभी को नमस्ते, जय हिंद।